योगी बाबा होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। डेंगू पर काबू पाओ, योगी बाबा होश।
किन मांगों को लेकर आज प्रदर्शन कर रहे हैं आप?
आप देखें, जनपद में नहीं पूरे प्रदेश में डेंगू की महामारी चल रही है। प्रशासन हाथ पे हाथ रखे बैठा है। अभी सीएमओ साहब आते होंगे, आप पूछना डेंगू से कितनी मौतें हुई तो ये बता देंगे नहीं एक या दो या हुई नहीं मौतें, क्योंकि मरीजों को भर्ती नहीं किया जाता है। मरीज हमारे यहाँ मौतें नहीं हुई। अरे जब आप भर्ती करेंगे तब तो कोई मौत होगी, आप तो हाथ खड़े कर देते, कहीं ले जाइए, मर जाइए, कुछ भी करिए। गरीब आदमी परेशान है। मैंने अपनों को खोया है, मेरा वो दर्द है, नौजवानों को खोया है। अब परसों वाले दिन मैं अपने आंसुओं को रोक नहीं पाया, जब एक पिता ये कह रहा था कि मेरा 25 साल का बेटा, जिसकी 25,000 प्लेटलेट्स रह गई हैं, क्या करें? हमने कहा तुरंत कानपुर ले जाइए। उसने कहा कानपुर ले जाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं। हमने कहा प्लाज्मा चढ़वाइए जाके। अगर Kannauj में प्लाज्मा और ब्लेड, ब्लेड को प-, तब्दील करने में ब्लेड से प्लाज्मा निकाल लिया जाए, मशीन हो, तो कम से कम कुछ लोगों को जान बचाई जा सकती है और कुछ लोग जो गरीब लोग हैं उनका इलाज भी हो सकता है। लेकिन ऐसा तो है नहीं, अचानक बीमारी आ गई। डेंगू अक्टूबर से लेकर नवंबर तक हर वर्ष अपना कहर ढाता है। उसके बाद प्रशासन हाथ पे हाथ रख के बैठा है। आप सवाल करना, कह देंगे कोई मौत नहीं हुई है। उनसे पूछिए जाके जिन्होंने अपने बेटों को खोया है। मना रहे थे मुख्यमंत्री जी दीपावली, जला रहे थे दीप, मुझे भी अच्छा लग रहा था, लेकिन मैं पूछता हूं जिनके घरों के दीप हमेशा हमेशा के लिए बुझ गए, उनका घर का, उनके घर की रोशनी कौन लाएगा? ये किसकी जिम्मेदारी थी? आप तो दीप जला रहे थे, अच्छी बात है, लेकिन जिनके दीप हमेशा के लिए बुझ गए, उनके जीवन में अंधेरा आ गया। ये।